अस्सलाम वालेकुम। आज मैं आपके लिए Caramel Kheer की रेसिपी लेके आई हूँ। ऐसी खीर के जिसको देखते ही आपके मुंह में पानी आ जाएगा। ऐसा सीक्रेट है इसमें कि आगे चल के आपको बताऊंगी। ना इसमें किसी किस्म का खोया डालेंगे, ना दूध को पकाना पड़ेगा। मिठाइयों से भी ज़्यादा अच्छी ये घर पे मिनटों में खीर बन के रेडी होगी। कैरामल कैसे बनाया जाएगा इसका सारे टिप्स आगे चल के आपको मैं बताती हूँ। मिनटों में ये रबड़ी खीर बन के रेडी होगी। तो रेसिपी को स्टार्ट करने से पहले अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब कर लें और अगर आपको मेरी वीडियोस देखने के बाद अच्छी लगती हैं तो लाइक करना आपने बिल्कुल भी नहीं भूलना। तो चलें रेसिपी को स्टार्ट करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। यहाँ पे मैंने 70 ग्राम रेगुलर चावल लिए हैं। बस यूँ ही समझें कि एक कप से थोड़े से कम लिए हैं। ये चावल थोड़े से मोटे होते हैं, इसीलिए खीर इनकी ज़्यादा अच्छी बनती है और ये चावल जो है जल्दी पक भी जाता है। इन चावलों पे गैस भी कम लगेगा और टाइम भी बचेगा आपका। आप चाहें तो बासमती राइस की भी खीर बना सकते हैं। 2 से 3 मरतबा आपने पानी में इसको मलना है और अच्छे तरीके से इसको धो लेना है। फिर आपने 20 से 25 मिनट के लिए इसको भिगो के पानी में रख देना है। इससे ये है कि पानी में अच्छे तरीके से ये चावल भीग जाएगा और टूट भी अच्छे तरीके से जाएगा, बारीक भी बहुत आसानी से हो जाएगा जैसे ही हम इसको मलेंगे। तो यहाँ पे 30 मिनट हमारे गुजर चुके हैं। अब ये चावल अच्छे तरीके से फूल भी जाएगा और जल्दी गल भी जाएगा, टाइम भी बचेगा हमारा। तो अब हम इस चावलों को स्टेन करते हैं। पानी सारा जो निकलेगा उसको हम ज़ाया कर देंगे और आगे चल के बताती हूँ कि इन चावलों को अब हमने क्या करना है। अच्छे तरीके से ये भीग चुके हैं। इनको हम डालेंगे किसी अलहदा से बाउल में। बाउल में डालने के बाद मैं आपको दिखाती हूँ ये किस कदर सॉफ्ट चावल हो गया है सिर्फ भीगने की वजह से। जितना आप इसको तोड़ेंगे उतना ही ये चावल टूटता जाएगा। इस तरह करके अगर आप खीर बनाते हैं तो बहुत ही ज़बरदस्त बनती है खीर। तो यहाँ पे आपने कोई टिश्यू लेना है या कोई टावल लेना है जो नीट हो, उससे सारा पानी आपने इसमें घी डालने से एक ये भी होगा कि खीर में बहुत ही अच्छा टेस्ट आएगा, जल्दी पकेंगे और बाइंडिंग भी बहुत अच्छी आएगी इसमें। और जितना आप इनको तोड़ना चाहेंगे ये टूट जाएंगे, छोटे-छोटे हो जाएंगे और इसकी खीर जो बनती है वो बहुत लाजवाब बनती है। देखिए बहुत ही बारीक हो चुके हैं ये चावल। अब हम चलते हैं नेक्स्ट स्टेप की तरफ। तो यहाँ जिस बर्तन में आपने खीर को पकाना है वो बर्तन आप लेंगे। मैंने यहाँ पे कढ़ाई ली है और इसमें 1 टीस्पून हम डालेंगे घी का और अच्छे तरीके से सारे ये देगची में हम घी इस तरीके से ब्रश की मदद से लगा देंगे। और यहाँ पे मैंने दूध लिया है 1.5 लीटर। अब हम इसको बॉयल करेंगे। अगर आपका ये दूध पतला है तब भी देखिएगा आज खीर किस कदर मज़े की बनती। और जो चावल हमने भिगो के रखे थे वो भी इसके अंदर डाल देंगे।
इस स्टेज पे आके आपने कभी भी खीर के ऊपर कवर नहीं करना। अच्छे तरीके से फुल फ्लेम करके दूध को बॉईल करें, फिर फ्लेम लो कर दें ताकि आहिस्ता आहिस्ता चावल भी पकें और खीर जो है वो गाढ़ी होती रहे। फ्लेम को करते हैं लो और हम करते हैं ड्राई फ्रूट को रोस्ट। और यहाँ पे मैंने कुछ ड्राई फ्रूट्स लिए हैं, वन टीस्पून हम लेंगे घी का और यहाँ पे काजू लिए हैं, इनको मैंने काट लिया है, छोटे पीस कर लिए हैं इसके। और कुछ बादाम लिए हैं, तकरीबन ये सारे ड्राई फ्रूट्स जो हैं वो टू टू टेबल स्पून के करीब होंगे। यहाँ पे पिस्ता लिया है, बादाम लिए हैं, काजू लिए हैं और मैंने ड्राई डेट्स ली हैं। इनको हम रोस्ट करेंगे तकरीबन टेन सेकंड के लिए, ज़्यादा देर के लिए नहीं करेंगे क्योंकि इनका कलर डार्क ना हो जाए। मैंने तकरीबन आठ सेकंड इनको रोस्ट किया है और जो दो सेकंड है वो पैन भी तो गर्म होगा। तो अब हम बनाते हैं कैरामल। कैरामल के लिए जितनी आपने एक डेढ़ किलो के अंदर चीनी डालनी है खीर के अंदर, उतनी आप चीनी ले लेंगे। यहाँ पे मैंने एक कप भर के चीनी का लिया है और टू टेबल स्पून मैंने इसके ऊपर एक्स्ट्रा डाले हैं क्योंकि मैं थोड़ा सा मीठा ज़्यादा पसंद करती हूँ। ये चीनी होगी तकरीबन इसके अंदर 120 ग्राम और थोड़ा सा हम इसके अंदर फोर टेबल स्पून के करीब पानी डालेंगे और इसको तकरीबन तीन से चार मिनट नॉर्मल फ्लेम पे हम पकाएंगे। ये चीनी तकरीबन हमारी मेल्ट हो चुकी है। यहाँ पे आके देखें सारे इसके बबल बन गए हैं। ये Caramel Kheer बहुत ही टेस्टी और लाजवाब बनती है अगर आप इस रेसिपी को फॉलो करेंगे तो। यहाँ पे आके आपने बहुत ही एक ध्यान रखना है एक चीज़ का, कलर चेंज हो गया है चीनी का और जो मेल्ट हो गई है उसका भी कलर चेंज हो गया है। आपने पानी लेना है फोर टेबल स्पून के करीब और थोड़ा सा दूरी पे थोड़ा सा हट के आपने इसके अंदर डालना है क्योंकि इस टाइम इसके बबल उठते हैं इसमें से और कहीं छींटे आपके हाथ पे ना पड़ जाएं। तो आपने इसको सारे को मिक्स करना है तकरीबन एक से डेढ़ मिनट के लिए। तो माशाल्लाह से हमारा देखें कैरामल किस कदर ज़बरदस्त रेडी हो गया है। दूसरी साइड पे 50 से 60 मिनट हो चुके हैं, तकरीबन एक घंटा खीर को पकते हुए और खीर देखें किस कदर लाजवाब बनके तकरीबन रेडी हो चुकी है। और अब बाकी है इसके अंदर सिर्फ चीज़ें डालना, वो हम चलते हैं और इसके अंदर चीज़ें डालते हैं। इलायची पाउडर डालेंगे तकरीबन हाफ टी स्पून, इससे बहुत ही अच्छा टेस्ट आएगा और एक खुशबूदार सा जायका आएगा। चाहें तो साबित इलायची भी डाल सकते हैं, लेकिन पिसी हुई जो इलायची है पाउडर उसका टेस्ट और ही है। यहाँ पे जो हमने कैरामल बना के रखा था वो इसके अंदर ऐड कर देंगे और जो ड्राई फ्रूट्स हमने रखे थे वो भी इसके अंदर ऐड कर देंगे।
और अब अच्छे तरीके से हम इसको मिक्स करेंगे। देखें किस कदर टेस्टी खीर बन रही है हमारी। कोई भी त्यौहार हो उस पर ज़रूर बनाइएगा, मिस मत करिएगा। अगर आपने ये Caramel Kheer कभी नहीं बनाई तो लाजमी बनाइएगा, क्योंकि ये खीर है ही इतनी टेस्टी। खीर का टेक्सचर चेक करें किस कदर ज़बरदस्त और लाजवाब है। अब हमारी खीर बिल्कुल रेडी हो चुकी है। इससे ज़्यादा हम खीर को थिक बिल्कुल भी नहीं करेंगे। ये देखें, अगर ज़्यादा करेंगे तो बहुत ज़्यादा थिक हो जाएगी, क्योंकि इसने ठंडा भी होना है और ठंडा होने पे थोड़ी सी चीज़ सख्त हो जाती है। तो हम करते हैं फ्लेम को ऑफ़ और इसको ठंडा होने के लिए थोड़ी देर के लिए छोड़ देंगे। जो ड्राई फ्रूट्स मैंने डाले हैं, अगर आप और ड्राई फ्रूट इसके अंदर ऐड करना चाहते हैं तो अपने टेस्ट के मुताबिक इसके अंदर डाल सकते हैं, जो ड्राई फ्रूट आप लाइक करते हैं। अब हम इसको फ्लेम को करते हैं ऑफ़ और ठंडा होने के लिए छोड़ देते हैं। तो चलें, थोड़ी सी ठंडी हो गई है खीर। अब हम डालेंगे इसको सर्विंग डिश में। बर्तन जो मर्ज़ी आप ले लें अपनी पसंद का, जिसमें आपने इसको डालना है। लेकिन जब आपने खाना है इसको तो या आपने किसी त्यौहार पे बनाई है तो कोशिश करें कि एक दिन पहले इसको बना के रखें फ्रिज में, बहुत ही ज़बरदस्त इसका रिज़ल्ट आएगा। तो यहाँ पे हमारी खीर बन के रेडी हो चुकी है माशाल्लाह से। देखें आपके सामने है और कुछ थोड़े से ड्राई फ्रूट्स आप इसके ऊपर भी डालेंगे ताकि जो हमारी डिश है वो दिखने में भी अच्छी लगे। अब मैं आपको एक चम्मच में दिखाती हूँ, चेक करवाती हूँ कि ये देखें ठंडी होने पे हमारी खीर कैसी लग रही है। तो चलें जी, आज की अगर आपको रेसिपी अच्छी लगती है तो मुझे सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा और लाइक करना और कमेंट करना आपने बिल्कुल भी नहीं भूलना। इंस्टाग्राम पे किसी भी किस्म का क्वेश्चन कुकिंग से रिलेटेड अगर आप करना चाहते हैं तो वहाँ पे मुझे कर सकते हैं। तो चलें मैं करती हूँ खीर को इंजॉय और आप सोचें कि कब बनानी है आपने और मुझसे ज़रूर शेयर करिएगा। अल्लाह हाफिज़।